एक टाइम ऐसा था कि हमारे घर के जो बड़े थे हमें कहानियाँ सुनाते थे, बोलकर सुनाते थे और एक्शन के साथ सुनाते थे। लेकिन टाइम धीरे धीरे बदल गया। अगर आज की बात करें तो टेक्नोलॉजी का टाइम है, तो स्टोरी भी क्या हो गई है, डिजिटल हो गई है। तो आज की इस वीडियो में हम digitalstorytelling की बात करेंगे। डिजिटल स्टोरी का मतलब है कि आ, स्टोरी जो है वो भी ICT की हेल्प से, ICT के जो रिसोर्सेज हैं उसकी हेल्प से स्टोरी को बनाया जा रहा है, ठीक है। तो digitalstorytelling क्या होती है और फिर हम बात करेंगे storyboarding के बारे में कि storyboarding क्या है। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं, वीडियो को आखिर तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो सबसे पहले देखिए, अगर हम digitalstorytelling की बात करें कि डिजिटल कहानी कथन या storytelling क्या है, तो digitalstorytelling is the use of digital tool and technology to create and share narratives की डिजिटल जो टूल्स हैं और टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करना स्टोरी को बनाने में। तो आप सब भी मोबाइल में आपकी जो फोटोज़ होती होंगी तो आप भी वॉइस ओवर आप सब भी करते होंगे, और कई बार आप सब क्या करते होंगे, जो फोटोज़ हैं उसको ऐड करके उसके साथ वॉइस ऐड कर दिया, उसके साथ ऑडियो ऐड कर दिया, कोई म्यूजिक ऐड कर दिया, तो आप सब भी तो ये काम करते हैं। लेकिन यहाँ पे जब हम स्टोरी की बात कर रहे हैं तो जो डिजिटल टूल है, टूल है, चाहे हम ऑडियो की बात करें, वीडियो की बात करें, with the help of mobile, computer, इन चीज़ों की हेल्प से, ठीक है, स्टोरी बनाना। It goes beyond traditional storytelling by incorporating multimedia elements such as, इसमें इमेज को ऐड कर सकते हैं, ऑडियो को ऐड कर सकते हैं, वीडियो को ऐड कर सकते हैं, इंटरेक्टिव एलिमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये क्या हो सकता है कि इस तरह की जो स्टोरी जो है आप अपने मोबाइल पर, जो आपके वीडियो एडिटिंग जो इस तरह के जो एप्लीकेशन है आप उससे भी आप इस तरह की जो स्टोरी है आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो digitalstorytelling क्या है कि जब स्टोरी टेलिंग को, जो स्टोरी है उसको किसकी हेल्प से बनाया जा रहा है, ऑडियो, वीडियो, जो मल्टीमीडिया है उसकी हेल्प से जब बनाया जा रहा है तो जो स्टोरी है वो किसका रूप धारण कर लेती है, डिजिटल स्टोरी। तो एलिमेंट्स ऑफ डिजिटल स्टोरी कि डिजिटल स्टोरी के क्या क्या एलिमेंट्स हैं, इसके क्या क्या घटक हैं, तो आप इन पॉइंट्स को समझना जरूरी है। देखिए सबसे पहले मल्टीमीडिया कि डिजिटल स्टोरी बनाने के लिए जो मल्टीमीडिया एलिमेंट्स है, चाहे हम इमेज की बात करें, चाहे हम वीडियो की बात करें, चाहे ऑडियो की बात करें, ठीक है, इसके साथ साथ आप मोबाइल चाहिए, आपको कंप्यूटर चाहिए, तो ये क्या है, मल्टीमीडिया एलिमेंट्स है, ठीक है। फिर आप मान लो आपने इमेजेस, अ, कुछ बना ली, ठीक है, अलग-अलग कैरेक्टर की, ठीक है। अब आपने उन इमेजेस को अपने मोबाइल पे आपने डाल दिया, ठीक है। अब क्या करना है, इंटरेक्टिव फीचर्स, अब उन, अ, जो इमेजेस हैं डिजिटल स्टोरी बनाने के लिए उनके साथ आपको वॉइस ओवर भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इंटरेक्टिव सुविधाएँ हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, ऑडियंस इंगेजमेंट, दर्शकों का जुड़ाव। तो यहाँ पर क्या है कि इस तरह की डिजिटल स्टोरी में, आ, जो ऑडियंस है, ठीक है, कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है, कोई भी इस तरह की जो स्टोरी है वो बना सकता है, तो सबका इंगेजमेंट भी होगा। एक्सेसिबिलिटी की बात करें, इस तरह की जो आपने स्टोरी बनाई है आप किसी को भी ईजिली शेयर कर सकते हैं। और एजुकेशनल एप्लीकेशंस की बात करेंगे, शैक्षिक अनुप्रयोग की बात करेंगे, तो हम कोई भी स्टोरी बनाते हैं तो उसका कोई ना कोई एक अच्छा मैसेज होता ही है। और आजकल हम देखें तो बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, बहुत सारे इस तरह के एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर हैं, जहां पर आप अपनी खुद की डिजिटल स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए आप सब टैलेंटेड हैं, ठीक है। मोबाइल की बात करें, मोबाइल आपको अच्छे से आता है, आपको वीडियो एडिटिंग भी आती है, तो आप इस तरह की डिजिटल स्टोरी आप खुद भी बना सकते हैं, खुद भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तो डिजिटल स्टोरी, जब स्टोरी टेलिंग बोलना और जब स्टोरी टेलिंग स्टोरी को with the help of media, audio, video, ठीक है, चाहे हम मोबाइल की बात करें, कंप्यूटर की बात करें, उनकी हेल्प से करना, वॉइस ओवर डालना, ठीक है, तो इस तरह से जो हम डिजिटल स्टोरी बना सकते हैं, ठीक है। अब आपके सामने की इमेज है, इस इमेज में एक पूरा इवेंट आपको दिख रहा है, ठीक है। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि एक आदमी है, या चलो हम फिल्मी बातें करते हैं तो विलन भाग रहा है, पीछे हीरो दौड़ रहा है, ठीक है। फिर दूसरे इमेज में देखा कि उस, उस वो ब्रिज पे जो ब्रिज है सामने, ठीक है, वहाँ से कूद गया, नीचे कूदा, फिर धीरे धीरे भागने लगा, और ऐसे करते करते एक हॉल में पहुँचते हैं या कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में, वहाँ पे हीरो जो है उस विलन को पकड़ के और उसकी पिटाई कर देता है। तो पूरा एक सीन हमारे सामने आ गया। तो देखिए जब कोई मूवी बनती है ना, कोई नाटक बनता है, तो उसमें भी जो सीन होते हैं तो ऐसे नहीं कि अचानक से जाके हीरो बता दिया कि तुम उसको जाके उसके पीछे भागो और फिर उसको पकड़ लो, ऐसे नहीं होता। सबसे पहले जो सीन जो होता है, जो बनता है, उसको पहले क्या किया जाता है, विजुलाइज किया जाता है। पहले इस तरह की जो एक आप कह सकते हो कि प्री प्रोडक्शन होता है, पहले इस तरह के ड्राइंग, इस तरह के स्टोरी जो है उसको पेजेस पे बनाया जाता है, उसको ड्रॉ किया जाता है, ठीक है। ड्रॉ करने के बाद, ड्रॉ किया जाता है, ड्रॉ करने के बाद फिर डिसाइड किया जाता है कि अच्छा ये जो मूवी है, ठीक है, जो भी हम सीन क्रिएट करेंगे वो किस जगह पे सीन क्रिएट किया जाएगा, और फिर उस सीन में टाइम कितना लगेगा, उस सीन में कॉस्ट कितना लगेगा। तो ये जब हम देखते हैं कि जो फिल्म भी बनती है ना, तो उसमें भी पहले इस तरह का विजुलाइज फॉर्म में होता है, फिर उसको फिर धीरे धीरे फिर एक्ट फॉर्म में उसको किया जाता है। तो यहाँ पर हम बात किसकी कर रहे हैं, Story Boarding की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो Story Boarding, कहानी बोर्डिंग अगर हम इसकी बात करें तो Story Boarding एक विजुअलाइज प्लानिंग टूल है जिसका उपयोग डिजिटल कहानी कहने, फिल्म, एनिमेशन और वीडियो उत्पादन सहित विभिन्न रचनात्मक जो परियोजनाएं हैं इसके प्री प्रोडक्शन, देखिए प्रोडक्शन मतलब फाइनल कि हाँ चलो शूटिंग हो रही है, लेकिन शूटिंग होने से पहले ये प्लानिंग स्टेज है, ठीक है, प्री प्रोडक्शन। जैसे एक सिंपल सी बात है कि अक्सर हम फिल्मों में देखते हैं कि कहीं खजाने का पता लगाना है तो आप क्या करते हो, आप पहले जो हीरो है उनके पास एक नक्शा होता है, नक्शे में देखते हैं कि अच्छा यहाँ से ऐसे जाएंगे, यहाँ पे वहाँ पे पहुँचेंगे। तो इसी तरह से जब हम Story Boarding की बात करते हैं तो स्टोरी एक पहले से उसको एक विजुअलाइज फॉर्म में एक पेपर पे बना लिया जाता है, जैसे मैंने आपको अभी दिखाया। अब उस पेपर पे बन गया, फिर उसी हिसाब से डिसाइड होता है कि कहाँ पे सीन शूट करना है, कितना टाइम लगेगा, क्या-क्या चीज़ें उसके लिए चाहिए, ठीक है, उस पर कितना पैसा लगेगा, तो फिर सारी चीज़ें मैनेज होती है। तो प्री प्रोडक्शन जो होता है Story Boarding के थ्रू होता है, और उसके बाद जब ये फाइनलाइज हो जाता है तो फिर प्रोडक्शन स्टार्ट होता है, रियल एक्टिंग वहाँ पर जाकर स्टार्ट होती है। तो it involves creating a sequence, एक सीक्वेंस में जैसे वो मैंने आपको इमेज दिखाई, ठीक है, अ सीक्वेंस ऑफ इलस्ट्रेशन और images to outline the key scenes event in a narrative, कि इसमें किसी कथा के मुख्य दृश्यों या घटनाओं को रेखांकित करने के लिए चित्रों या चित्रों के एक क्रम पहले बनाया जाता है, फिर उसके बाद उसको प्रोडक्शन उसका किया जाता है। जैसे अ, पहले अ, एक कॉमिक आती थी चाचा चौधरी की, ठीक है, तो पहले अ, उसमें कॉमिक थी, लेकिन बाद में धीरे धीरे वो कॉमिक में अलग अलग पिक्चर्स होती थी, ठीक है, क्या कहाँ पर क्या हुआ लिखा होता था टेक्स्ट फॉर्म में, लेकिन आगे चलकर फिर उसी को क्या किया गया, उसी को फिर एक अ, वो- उसको सीरियल फॉर्म में उसको फिल्म के तरीके से उसको फिर अ, पेश किया गया, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी अ, फिल्म में शूटिंग होता है, कोई सीन होता है, तो उसको पहले Story Boarding के थ्रू उसको क्या किया, विजुलाइज किया जाता है, और फिर बाद में जब उसका प्री प्रोडक्शन किया जाता है और बाद में जब वो फाइनलाइज हो जाता है ना पेपर में कि हाँ यह ऐसे होगा, इस सीन ऐसे होगा, तो उसको बाद में फिर वो एक्ट किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर Story Boarding अगर इसके कुछ हम स्टेप की बात करें तो विजुअल प्लानिंग होती है, ठीक है। विजुअल प्लानिंग में Story Boarding के थ्रू क्या किया जाता है, सबसे पहले उस जो भी इवेंट होना है उसका पूरा एक स्टोरी पूरी बनाई जाती है, फ्रेम की जाती है, ठीक है। उसके बाद कम्युनिकेशन टूल है कि अलग अलग जो अ, मान लो जैसे इस अ, आप इमेज में देख लो, ठीक है, तो पहले एक पूरा विजुलाइज है, ठीक है, एक प्लानिंग है, उसके बाद कम्युनिकेशन टूल की अगर अ, पीछे हीरो भाग रहा है, आगे विलन है, तो फिर दोनों में क्या कम्युनिकेशन हो सकता है, क्या बातचीत हो सकती है, तो ये चीज़ डिसाइड करना। उसके बाद इन अ, जो भी ये एक्ट होना है, ठीक है, इसमें कितना टाइम लगना है, कितना कितनी अ, गति होगी। फिर उसके बाद इस तरह की जब प्लानिंग हो जाती है तो फिर फीडबैक होता था कि इसमें कुछ और ऐड किया जा सकता है या नहीं। और उसके बाद फिर कॉस्ट एंड रिसोर्स प्लानिंग, कितना कॉस्ट लगेगा और क्या क्या रिसोर्सेज चाहिए होंगे, और जब ये चीज़ें फाइनलाइज हो जाती है तो फिर उसको फाइनली उसको एक्ट किया जाता है। तो इस तरह से Story Boarding होती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि Story Boarding क्या है। कि देखिए जब भी कोई फिल्म की बात करें, ठीक है, अब इस तरह की फिल्म बनती है तो पहले Story Boarding, ठीक है, पहले उसको विजुलाइज फॉर्म में इस तरह से बनाया जाता है, फिर अ, इस पर पूरा डिस्कस होता है कि कितना अ, कहाँ पर जो है वो सीन किया जाना है, ठीक है, अ, इसमें टाइम कितना लगेगा, पेस कितना होगा और कितना कॉस्ट आएगा, क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी, तो ये सारी जो प्लानिंग होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि डिजिटल स्टोरी क्या होता है, Story Boarding क्या होती है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।